मास महाराजा के नाम से जाने जाने वाले एक्टर Ravi Teja हिंदी दर्शकों के बीच एक भव्य पैमाने पर आने वाले हैं। उनकी फिल्म Tiger Nageswara Rao जल्द ही रिलीज होने वाली है और इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं खुद Ravi Teja और फिल्म की दो हीरोइन यानी कि Nupur Sanon और Gayatri Bhardwaj. आप तीनों का बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you.
Thank you, thank you.
Thank
सबसे पहले मैं आपसे सवाल पूछना चाहूँगा, जिस तरह का ट्रेलर है, जिस तरह जिस तरह के ग्लिम्स हमें देखने को मिला है, उससे एक लग रहा है कि बहुत मासी लेवल पर ये फिल्म बनाई गई है, मास एंटरटेनर है। और आप कैसा महसूस कर रहे हैं दर्शकों के बीच, हिंदी दर्शकों के बीच खासकर आकर, क्योंकि इन दिनों कई ऐसी साउथ की फिल्में हैं, चाहे पुष्पा हो, आरआरआर हो या तमाम बाहुबली, तमाम फिल्में लोग देख रहे हैं, अप्रिशिएट कर रहे हैं और ऐसे में आपने अब हिंदी दर्शकों के बीच में एंट्री ली है, तो क्या कुछ चल रहा है आपके मन में, क्या कुछ कहना चाहेंगे?
बस मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि फ़िलहाल तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ पे आप लोगों से इस तरह मिलके बात करने about the this film Tiger Nageswara Rao. तो I hope कि लोगों को पसंद आए, सबको अच्छी लगे और लगे भी, यकीन है मुझे इस बात का। I am very sure about it.
आ, मैं ये जानना चाहूँगा कि अब सिनेरियो काफ़ी बदल गया है, लोग बहुत अप्रिशिएटिव हो गए हैं, अब वो भेद मिट रहा है कि ये साउथ की फिल्म है, ये तेलुगु फिल्म, ये तेलुगु
ऐसा है, एग्जैक्टली करेक्ट।
yes.
Film है। लोग डब फिल्में देख देख कर बहुत पसंद करने लगे हैं, वहाँ के एक्टर, सारी फिल्में लोग देखते हैं डब फिल्में और बहुत पसंद की जाती हैं, तो उसका फ़ायदा बहुत ज़्यादा हिंदी फिल्म, साउथ की फिल्मों को मिल रहा है। ऐसे में आपके मन में एक फीलिंग होगी कि हाँ, अब खुले दिल से लोग अप्रिशिएट करने के लिए तैयार हैं, आ, क्या कहेंगे आप इस बार?
बस अभी आप जो सवाल और जवाब आप ही ने दे दिया।
बट मैं मैं बोलना चाहूँगी, I think हमें फ़ायदा मिल रहा है।
<laughs> या
क्या कमाल कमाल की फिल्म्स साउथ से यहाँ आ रही हैं। लाइक मतलब I had not seen a kind of cinema that I am getting to see because of the south films that I am being exposed to. So वो फ़ायदा, I think it's a mutual फ़ायदा that's happening.
mutual फ़ायदा, exactly that's a right word, mutual फ़ायदा। सब सारी फिल्में देख रहे हैं आज, सब कुछ बदल गया है, सब खुल गया है, तो there is no south no north Indian film.
जी। Yes.
Nupur, आपकी ये पहली फिल्म है और आप तेलुगु फिल्म से एंट्री कर रही हैं। हमें याद है कि आपकी जो बहन है कृति सेनन, उन्होंने भी तेलुगु फिल्म से एंट्री की थी और 20 तारीख को ही दोनों फिल्में रिलीज हो रही हैं।
जी।
कृति सेनन की गणपत भी आ रही है और आपकी फिल्म टा, Tiger Nageswara Rao भी रिलीज।
जी। जी।
ये बहुत एक स्ट्रेंज किस्म का कोइंसिडेंट है।
या ये बहुत ही फनी कोइंसिडेंस है। I think uh, uh, जब हमें ये चीज़ पता चली थी, uh, उसको पता चली थी एक्चुअली, क्योंकि मेरा पोस्टर शायद पहले आया था बाहर एंड उसमें रिलीज डेट थी, तो वो मेरे कमरे में आई थी and she was like what, like your film is also releasing on twentieth.
अच्छा, जब डेट अनाउंस हुई थी तब?
सो हाँ, उसको नहीं पता था तब तक, like I, because I didn't know her date.
ओके,
So I said yeah, so I said why? She's like, my film also releasing on the same date. So I think it was a funny, uh, thing that we had at home, but I think, uh, it's a, I'm very happy about it because, uh, uh, डबल खुशी हो रही है घर में, तो we are very happy. Like ऐसा, like there is no such strange feeling about it.
एक और कोइंसिडेंस से जुड़ा हुआ है कि उन्होंने भी तेलुगु फिल्म से एंट्री की थी, हीरोपंती से पहले एक तेलुगु फिल्म की थी, आप, हाँ, आप भी तेलुगु फिल्मों से आ रही है, वो भी एक उसके बारे में कुछ।
जी। Ninnu Okkadine, यस, या या आई थिंक um, uh, मुझे जब ये, uh, फिल्म मिली थी और जब ये जर्नी स्टार्ट हो रही थी तो मेरे भी एक दिमाग में एक वो एक आपको एक वो एक सेरेंडिपिटी फील होती है ना कि अच्छा लाइक अच्छी शुरुआत, like it's a good, it's a good thing, uh, because her journey also, I I love her journey, so वो वैसे ही स्टार्ट हुई है, so I am, I am happy about it. And, uh, सिर्फ तेलुगु फिल्म नहीं है, ये इंडियन फिल्म है, तो मुझे, uh, सबसे अच्छी बात ये लग रही है कि मुझे छः छः ऑडियंस मिल रही है to watch my film, you know मेरी ऑडियंस बढ़ गई है as a first, as a newcomer.
हाँ। hmm.
आप इससे ज़्यादा क्या चाहोगे?
हम्म, हम्म। गायत्री, अ, आपने इससे पहले भी हिंदी फिल्म में काम किया है, इत्तू सी बात एक फिल्म आई थी जब मैंने आपका इंटरव्यू किया था। अब आप, अ, ये तेलुगु फिल्म करने जा रही हैं, किस तरह का किरदार है, जो सेटअप मिला है और जिस तरह के एक्टर्स हैं, Ravi Teja जैसा बड़ा सुपरस्टार इस फिल्म में काम कर रहा है, क्या कुछ कहना चाहेंगे?
Uh, पहले तो तेलुगु फिल्म, uh, नहीं है ये, again as she said Indian film है, हिंदी ऑडियंसेस के लिए भी बनी है ये फिल्म। मेरा जो इसमें किरदार है बहुत अलग किस्म का किरदार है, मेरे असली, uh, you know day to day life में मैं जैसी हूँ उससे बहुत बहुत अलग है। uh, मैं एक गांव की एक लड़की हूँ इसमें, बिल्कुल एकदम लड़कों जैसा बिहेव करती है वो, ऐसे गाउटी जैसे टपोरी लड़कियाँ नहीं होती वो वैसा बिहेव करती है इसमें।
हम्म।
और बहुत ही ज़्यादा डी ग्लैमराइज्ड रोल है उसमें मेरा, बिल्कुल भी।
लेकिन फिर भी बहुत खूबसूरत लग रही है।
हम्म।
<laughs> तो हमारे डायरेक्टर ने कोशिश की कि मेरा जितना ऑथेंटिकली मुझे पोर्ट्रे कर सके उन्होंने वैसा मेरा कैरेक्टर रखा है। जितना वो मेरे अंदर से एक्टिंग निकाल सकते थे उन्होंने बहुत खूब you know कोशिश की है उसकी। अब वो कैसा निभाया है मैंने वो ऑडियंस बताएगी, बट, uh,
नहीं नहीं, बहुत अच्छा किया, बहुत अच्छा। I can say that both the girls there is so well.
और Ravi Teja जैसे इतने बड़े एक्टर के साथ काम करना, इतने बड़े सुपरस्टार के साथ काम करना, आपको यकीन आया था जब आपको ऑफर मिला इस फिल्म का?
नहीं, बिल्कुल भी नहीं। uh, मैंने लास्ट ईयर डेब्यू किया था जैसे कि आपको पता है हिंदी में, but, uh, you know when you are working with a big star like that, उससे आपका सब कुछ चेंज हो जाता है, है ना। आपको उस-, उससे पहले like I was not known, but after this चीज़ें बदल रही हैं, बहुत कुछ मुझे और ऑफर्स आने शुरू हुए हैं, and that's all thanks to him. You know it is because of his clout, his credibility, इनका जितना पॉपुलैरिटी है मास के जितने बड़े, मतलब he is the idol for masses, तो उसकी वजह से मुझे डेफिनेटली बहुत कुछ फ़ायदा हुआ है। और मैंने जब सुना इसके बारे में, मुझे एक सर्टन इमेज था इनका कि you know थोड़ा होंगे रॉब वाले, ऐसे अलग होंगे, रॉब
रॉब वाले।
रॉब वाले, रॉब वाले।
वाले होंगे, <laughs> पर वो बिल्कुल ही उससे अलग निकले। बहुत नाइस है, बहुत ही ज़्यादा, बहुत ज़्यादा डाउन टू अर्थ है और हम्बल है, और अपने में बहुत बिलीव रखते हैं, ये बिलीफ रखते हैं कि आगे जाके कि कुछ भी होगा outcome, he does his hundred percent. और, अ, इनको, इनको पता है कि you know how things happen, how the films are made, and that obviously happens क्योंकि इतने सालों का एक्सपीरियंस है इनको, बहुत कुछ सीखने को मिला मुझे इनसे।
हम्म। अ, रवि सर, आपने, अ, एज एन एक्टर शुरुआत तो छोटे छोटे रोल से की थी, कई फिल्मों में छोटे छोटे रोल किए ऑलमोस्ट सात आठ साल तक, और उसके बाद जाकर आपको एक प्रोमिनेंट लीडिंग एक्टर का एक्टर्स के किरदार मिलने लगे, लेकिन
मतलब मेरा स्ट्रगल शुरू होने के आठ साल बाद।
स्ट्रगल शुरू होने के आठ साल बाद। तो उस बीच आपने बतौर असिस्टेंट डायरेक्टर भी काम किया कई फिल्मों में।
मैंने बहुत कुछ किया है।
हाँ, तो वो मैं वो जर्नी जानना चाहूँगा, वो जो बैक स्टोरी है उसके बारे में कुछ कहना चाहेंगे। आपने एक हिंदी फिल्मों में भी बतौर असिस्टेंट डायरेक्टर काम किया है।
हाँ एक भट्ट साहब की फिल्म थी क्रिमिनल फिल्म जो मतलब बाइलिंगुअल बन रही थी तो तेलुगु वर्जन बाकी सब उनसे मतलब मिलना जुलना मनीषा जी हाँ तो उसके हाँ I work for as an assistant director उस film that film that was in 94 94 95 या तो अब जर्नी अब अपनी जर्नी के बारे में बता बता के बोर हो गया हूँ मैं यार।
हाँ भाई, नागार्जुन और मनीषा। hmm हम्म थोड़ा बहुत, थोड़ा थोड़ा बहुत।
<laughs> नहीं देखो एक ही बात है जर्नी ये कठिनाइयाँ ऐसा कुछ नहीं है।
हम्म
Enjoyed each and every moment of my struggle मैंने बहुत एंजॉय किया बहुत ज़्यादा।
हम्म हम्म
ऐसा कुछ नहीं कभी कभी मायूस नहीं हुआ no complaint against no regrets ऐसा कुछ भी नहीं।
हम्म। एक चीज़ मैं और पूछना चाहूँगा कि ऐसे कई साउथ के एक्टर्स हैं, जैसे जूनियर एनटीआर हैं, अल्लू अर्जुन है, वो भी काफ़ी अच्छी, काफ़ी काफ़ी अच्छी हिंदी बोलते हैं और आप भी बहुत अच्छी हिंदी बोलते हैं, लेकिन काफ़ी ऐसे एक्टर्स हैं जो हिंदी नहीं बोल पाते। मैं जानना चाहूँगा कि मतलब इतने यूज्ड टू कैसे हैं आप हिंदी से, और क्या हिंदी फिल्में देखकर ही आप बहुत बहुत प्रभावित हुए?
नहीं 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 आओ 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 आपका माइक <laughs> देखो मैं काफ़ी मतलब टाइम नॉर्थ में भी थोड़ा दिल्ली बॉम्बे जयपुर और ऐसे लोगों से मिलता रहता हूँ तो अपने हिंदी और डेवलप होती रहती है you know खास करके दिल्ली वाले है ना?
हाँ। हाँ। हाँ।
She speaks very good Hindi.
हाँ।
She she is also from Delhi so they good they speak very good Hindi like pure बिल्कुल साफ़
Delhi.
हम्म हम्म
सुथरी नीट हिंदी। तो सीखने को काफ़ी कुछ मिलता है। तो I and work all my all North Indian actors यहाँ के यहाँ के बॉम्बे के बहुत सारे एक्टर्स के साथ काम किया मैंने
हम्म हम्म
लाइक पास्ट में।
हम्म
तो बस डेवलप करता रहा। आई लव द लैंग्वेज मुझे बहुत अच्छा लगता है हिंदी में बात करें। तो अभी भी बहुत अच्छा लग रहा है इसलिए मैंने ही डबिंग की फ़िल्म की।
हम्म।
तो सब दे आर अप्रिशिएटिंग
मैं वो अगला सवाल यही पूछने वाला था कि आपकी जो डब फिल्में सेट मैक्स पे और तमाम चैनल्स पर आती रहती है, उसमें अजीब अजीब तरीके की आवाज़ आ, आ, सुन, सुनने को मिलती है, लेकिन पहली बार शायद दर्शकों को आपकी आवाज़ हिंदी में सुनने को मिलेगी।
आवाज़ नहीं निकलती हाँ सही है या इसका क्या है पता है मतलब जो मतलब आवाज़ सुनते हैं उनको पता नहीं है कि मेरी मतलब मेरी खुद की आवाज़ कैसी है they don't know about it तो वो सब आवाज़ से बेचारा एडजस्ट हुआ हो जाते थे।
हाँ।
<laughs> तो वो देख लेते थे वो एंजॉय कर लेते थे। अब अब वो ऐसा कुछ नहीं होगा। हर from here onwards like I dub all my films
वाह।
अच्छा।
या
कभी-कभी इस तरह की जो आवाज़ें हमको सुनने को मिलती हैं वो थोड़ी बहुत फनी भी होती है, जिस तरह के डायलॉग होते हैं।
are you talking about dubbed voices dub हाँ फनी बहुत फनी होती है।
या या
मुझे तो बहुत ऑकवर्ड लगती है।
अच्छा, थोड़ा उस अंदाज में कुछ सुनाना चाहेंगे?
नहीं नहीं बिल्कुल नहीं।
ओह गॉड, उन, उनकी खुद असली आवाज की अब आ गई है फिल्म टाइगर।
<laughs> बिल्कुल नहीं। अब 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 वो आवाज़ नहीं अब मैंने अब सही कहूँ तो मुझे वो नहीं I can't
तो अब से आप सारी फिल्में खुद ही डब करेंगे जो भी हो।
या खुद ही एग्जैक्टली हाँ।
वाह।
और अब अभी जैसे कि अल्लू अर्जुन भी हिंदी फिल्म में काम करने जा रहे हैं संदीप वांगा रेड्डी के साथ, तो क्या आपका कोई प्लान है आगे चलकर अ, हिंदी फिल्म में काम करना और फिर वो बाइलिंगुअल फिल्म में काम करना? अब तो ये फिल्म डब होके आ रही है, ऐसे कोई आगे के प्लान्स हैं आपके?
कोई प्लान्स नहीं है मेरे, कोई प्लान्स होते भी नहीं है।
हम्म, हम्म,
मैं कल की सोचता नहीं, should go in the flow.
हम्म। अ, नुपुर, आप क्या कुछ बताना चाहेंगे, किस तरह का एक्सपीरियंस रहा Ravi Teja के साथ काम करने का और एक इतनी बड़ी मास स्केल पर बनी फिल्म में काम करने का, क्या कुछ आपने सीखा? और खासकर आपके लिए तेलुगु बोलना काफ़ी डिफिकल्ट रहा होगा, वो उसको कैसे आपने मैनेज किया?
जी। Uh, so सबसे ज़्यादा टेंशन तो मुझे इसी बात की थी तेलुगु uh, की, because it's a very like it's a difficult language, it's not an easy language. And, uh, uh, मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं एक्टिंग, अब न्यू हो तो मैं एक्टिंग पे ध्यान दूँ कि मैं लैंग्वेज पे ध्यान दूँ, you know.
hmm.
So, uh, I think मेरे इस मामले में ना मेरी, uh, uh, मेरे डायरेक्टर और मेरी एडी ने मेरी बहुत हेल्प करी है ना। मैं अपने एडी के साथ पूरे टाइम कॉल पे होती थी एंड, uh, वो मुझे, uh, Suvarna, her name is Suvarna, and, uh, वो एक एक वर्ड, एक एक लाइन मुझे लिखवाती थी।
hmm.
उस, मेरे पास एक डायरी है, उसके नीचे मैं उसको कैसे बोलना है प्रोनाउंसिएशन लिखती थी और उसके नीचे एक एक वर्ड का मतलब लिखती थी।
हम्म।
सो आई जस्ट वांटेड कि मुझे एक एक, अ, जब तक मैं सेट पे जाऊँ आई शुड नो एक एक वर्ड का मीनिंग, बिकॉज ताकि मुझे पता हो मेरे पॉजेज कहाँ आने हैं, ताकि मैं इमोट कर पाऊँ।
हम्म।
और जो थोड़ी बहुत नहीं हो पाती थी मुझसे, उसमें सर थे मेरी हेल्प करने के लिए। His Hindi as you know कमाल की है उनकी हिंदी, तो काफ़ी सीन्स में उन्होंने मुझे डायलॉग्स, जो उनके डायलॉग्स हैं वो हिंदी में दिए हैं, ताकि मैं एटलीस्ट समझ के उस चीज़ को अच्छे से इमोट कर पाऊँ।
हम्म, हम्म, हम्म।
So it was amazing, it was phenomenal working with him. बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी थी मेरे लिए।
कितनी हेल्प आपने की नुपुर की और गायत्री की?
अब मैं ये मैं कैसे बता सकता हूँ, वो तो वो बताएंगे।
<laughs>
बहुत ज़्यादा, more than what was needed definitely.
Yes, yes.
जितना हमें ज़रूरत थी उससे भी बहुत बहुत ज़्यादा उन्होंने बढ़ चढ़ के हमारी हेल्प की।
हम्म।
तो, uh, इससे बेटर तो हम एक्सपेक्ट ही नहीं कर सकते थे। मतलब he turned out to be so much better than और nicer than what we expected. I am sorry but <laughs> there is a perception.
Yeah, नहीं, नहीं, one thing, one more, everything should get easy ना, मतलब आराम से
Yeah,
Yeah, yeah, yeah.
काम करें सब, you know, tension, you know, वो नहीं होना चाहिए मेरे सेट में तो नहीं होना चाहिए।
yeah.
They every should feel comfortable.
Yeah, yeah, yeah.
अ, रवि सर, मैं जाते जाते आपसे ये भी जानना चाहूँगा कि आप, अ, हिंदी, अ, फिल्म इंडस्ट्री से भी काफ़ी वाकिफ़ हैं, साउथ की फिल्मों में आप काम कर रहे हैं, यहाँ के अगर हिंदी सिनेमा के जो आपके आइडल्स रहे हैं, जिनकी फिल्में देख देख कर आप बड़े हुए हैं, अ, कुछ बताना चाहेंगे, कुछ उन यादों को, अ, साझा करना चाहेंगे?
अरे साझा क्या, वो हमेशा साझा रहती हैं। <laughs> या, या, हाँ, या, या, you start with Mister Bachchan,
Hi.
हम्म, हम्म।
उन्हें, उनसे, उन्हीं के, उन्हीं को देख के बड़ा हुआ हूँ मैं।
हाँ, हाँ।
या। और, और, और भी एक्टर्स का नाम जानना चाहते हैं आप?
नहीं, नहीं, मैं और कुछ बोलना चाहेंगे मिस्टर बच्चन के बारे में?
नहीं, नहीं, बस मैं बस आप, आप उनके बारे में, उनके बारे में, अरे मैं कौन होता हूँ बात करने वाला यार, <laughs> क्या पूछ रहे हो आप?
आपको इंतजार होगा कभी मौका मिले, क्योंकि वो भी अब के प्रोजेक्ट में काम कर रहे हैं, वहां पर साउथ की फिल्म में काम कर रहे हैं।
बिल्कुल,
आपको
मुझे आप, I am just looking for, just करना है उनके साथ काम करना। बिल्कुल, बिल्कुल, या, या, of
अच्छा है तो
Yeah, yeah, he's a very big, he's हमेशा से Been a big
course, या, I I am like a भक्त।
No, I, I was.
कभी मुलाकात हुई उनसे, कभी बात हुई कुछ?
हाँ एक बार, हाँ हाँ एक बार मतलब वो बुढ़ा होगा तेरा बाप फिल्म मतलब कि वहाँ पे प्रीमियर शो था तब आए थे, तो वहाँ से, वहाँ पे उनसे मुलाकात हुई मेरी।
हम्म।
wow.
Yeah. तो ज़्यादा बात नहीं हो पाई, but I wish.
चलिए, अ, इस फिल्म के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं और जैसे आपको वहाँ पर सुपरस्टारडम मिली है और यहाँ पर भी दर्शक आपको, अ, सिनेमाघरों के ज़रिए, अ, देखें, चाहें, सराहें और आपके डेब्यू के लिए आपको बहुत बहुत, अ, मुबारकबाद।
Thank you. Thank thank you. Thank you.
Gayatri, all the best, thank
Thank you,
Thank
you so much.
thank you so much, thank you, thank you so much.
you so much. Thank you. Thank you.
Cameraman Prashant Mane के साथ रवि जैन, ABP news, मुंबई।